बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर चावल राइस कुकर में। इसके लिए हमने मेजरिंग कप के साइज़ से डेढ़ कप चावल लिए थे, धो के आधा घंटे के लिए भिगो दिए थे। हाफ़ कप मटर लिए, घर की तली हुई प्याज है टू टेबल स्पून, तीन हरी मिर्चें हैं, एक मैगी का चिकन क्यूब है, एक बड़ी इलायची है, दो टेबल स्पून दही है। प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा हम तेल डालेंगे। तेल के साथ ही सब चीज़ें जाएंगी बारी बारी। अब इसमें हम डाल देंगे कड़ी पत्ता, ज़ीरा, हरी मिर्च, बड़ी इलायची। वन टीस्पून जाएगा इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन क्यूब जो हमने लिए, एक चिकन क्यूब है, ऑप्शनल है, और साथ में दही, टू टेबल स्पून दही। चिकन क्यूब अच्छी तरह से इसमें घुल जाए, फिर इसको हम राइस कुकर में डालेंगे चावलों के साथ। चिकन क्यूब में ऑलरेडी नमक होता है तो नमक चेक करना पड़ेगा कि कितना डालना है। डेढ़ कप मेजरिंग कप का राइस का साइज़ था तो डेढ़ कप ही हमने पानी लिया है। गर्म पानी इसमें डालेंगे। जब तक इसमें उबाल आएगा <clears throat> हम राइस कुकर को ऑन करते हैं। राइस कुकर में गए चावल, मटर हमने इसमें डाल दिया, उबाल आ गया। एक उबाल के बाद हम राइस कुकर में डाल देंगे चावल को और इसको एक उबाल देना है। इसमें उबाल आ गया, आप नमक चेक कर सकते हैं, अगर नमक कम लगेगा तो डालेंगे। वन फोर्थ टी स्पून नमक डाल दें इसमें। वैसे चिकन क्यूब से बिल्कुल सही है इसका नमक। और इसको अब चला के हम राइस कुकर में डाल देंगे। दम पे जाएगी प्याज। अभी प्याज मैं नहीं डालूंगी, प्याज को मैंने रोक लिया है। राइस कुकर को ऑन कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे तली हुई प्याज और एक दफ़ा इसको हल्का सा चला लेंगे ताकि प्याज नीचे तक चली जाए।
मटर चावल हमारे डन है, राइस कुकर में हमने बनाए। अब इनको हम डिश आउट करके दिखाएँगे। बना के ज़रूर देखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.